हेलो गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज की क्लास में। और आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 6.1 क्लास 11th का एनसीईआरटी चैप्टर का नाम तो आपको मालूम ही है, रैखिक असमिकाएँ हमारा जो चल रहा है पहले से ही Linear Inequalities. तो बढ़ते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। जैसे कि आपको स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, रवि ने पहली दो एकक परीक्षा में 70 और 75 अंक प्राप्त किए। यानी कि कोई बच्चा है जिसका नाम रवि है, उसने दो परीक्षाएँ दी, उसमें 70 और 75 अंक को लाया। वहाँ न्यूनतम अंक ज्ञात कीजिए, यानी कि न्यूनतम लिखा है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा इस शब्द पे, न्यूनतम मतलब बहुत कम से कम, ठीक है, न्यूनतम अंक ज्ञात करना है जिससे कि वहाँ तीसरी एकक परीक्षा में 60 अंक का न्यूनतम औसत प्राप्त कर सके। यानी कि हमें ये बताना है कि रवि जो है कितने अंक, कम से कम कितने अंक लाएगा कि वो 60 अंक तक, 60 अंक का क्या करे, न्यूनतम औसत प्राप्त करे। यहाँ पे बात हो रही है औसत की, ठीक है, औसत कितने अंक लाएगा वो कि ताकि 60 अंक क्या आ जाए, उसका न्यूनतम औसत आ जाए। तो हम लिखेंगे कि माना कि अविष्ट औसत प्राप्त करने के लिए न्यूनतम एक्स अंक प्राप्त करना आवश्यक है। यानी कि रवि ने जो पहली परीक्षा दी उसमें 70, दूसरे में 75 और तीसरे में उसको कम से कम एक्स अंक लाने जरूरी है ताकि वो न्यूनतम 60 अंक का न्यूनतम औसत प्राप्त कर सके। तो यार एक बात बताइए बच्चों कि औसत का फॉर्मूला तो आपने देखा है, औसत मतलब क्या होता है कि जितने भी ऑब्जर्वेशन होते हैं उनको ऐड कर लेते हैं आप, यानी कि 70 धन 75 धन एक्स, यानी कि तीसरी परीक्षा में उसने एक्स, एक्स अंक लाया तो ठीक है, तो 70 प्लस 75 प्लस एक्स सबको जोड़ा आपने, और कितने है ये, 1 2 3, यानी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन कितने, 1 2 3, यानी जितनी भी परीक्षा उसने दी उतनी, यानी 3 परीक्षा दी, तो उससे हम क्या कर लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। अब इसको कुछ नहीं करना है, इसको सॉल्व करना है, तो 70 प्लस 75 धन एक्स अपॉन 3, और ये जो औसत होगा, क्योंकि उसने यहाँ पे लिखा है कि 60 अंक का न्यूनतम औसत, ठीक है, एग्जैक्टली 60 नहीं बोला उसने कि 60 अंक का औसत ज्ञात करो, न्यूनतम लिखा है, तो इसका मतलब हमें कम से कम क्या चाहिए, तो 60 चाहिए, 60 का औसत चाहिए, या 60 से ज़्यादा हो सकता हो, यानी 60 तो न्यूनतम है, इस साइड नहीं होगा, इस अगर इस साइड करेगा तो इसका मतलब मैक्सिमम हो जाएगा, यानी कि महत्तम जो है 60 अंक का औसत हो जाएगा। लेकिन न्यूनतम जब बोलता है तो इसका मतलब एक्स की तरफ ही क्या होगा, यानी ग्रेटर होगा, और इक्वल का साइन इसलिए आया क्योंकि न्यूनतम 60 अंक बोला है, ठीक है, यानी 60 या उससे ज़्यादा है। समझ में बात आई। अब यहाँ पे हम इसको सॉल्व करेंगे तो प्यारे बच्चों 70 प्लस 75 को हमने जोड़ा तो 125 आया, देन एक्स और इसका मल्टीप्लाई मैंने यहाँ कर लिया तो ये हो जाएगा 180 यानी 180। इस 125 को हम इधर ले जाएंगे तो एक्स जो है लार्जर होगा, यानी x greater than equal to 180 minus 125। यहाँ से आपको 180 में से 125 माइनस होगा तो ये हो जाएगा आपका 35। इसका मतलब रवि को जो है तीसरी परीक्षा जो उसने दी है 60 अंक का औसत प्राप्त करने के लिए 35 या उससे अधिक अंक लाने होंगे, यानी कम से कम 35 तो लाएगा, यानी इक्वल का साइन भी है, इसका मतलब एक्स ग्रेटर इक्वल टू, ठीक है, कितना? थर्टी फाइव, यानी कि रवि क्या करेगा, पैंतीस अंक या उससे ज़्यादा अंक लाएगा, तभी वो क्या करेगा, साठ अंक का न्यूनतम औसत प्राप्त कर सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन आपको आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। दस से कम क्रमागत, यानी क्रमागत मतलब जो क्रम से आने वाली संख्या है, ठीक है, विषम संख्याओं की ऐसे युग्म ज्ञात कीजिए जिनके योगफल ग्यारह से अधिक हो। क्या करना हमें, दस से कम क्रमागत विषम संख्याओं का, मतलब विषम संख्या तो आप जानते हैं विषम संख्या क्या होती है भाई, जिसमें दो का भाग नहीं जाता, एक तीन पाँच सात नौ, ठीक है, ऐसे ही तो विषम संख्या होती है। तो दस से छोटी संख्या होनी चाहिए, ध्यान देना, यानी कि दस से छोटी यानी कि नौ तक होगी वो, ठीक है। तो ऐसे हमने युग्म, युग्म मतलब पेयर बनाने हैं, जोड़े बनाने हैं, ठीक है, जिनका योगफल ग्यारह से अधिक ना हो। लेकिन ध्यान देना कि ग्यारह से अधिक ना हो तो ये हम लिखेंगे पहली विषम संख्या माना एक्स है तो दूसरी क्या होगी, एक्स प्लस दो हो जाएगी। समझ बात आई, एक अगर एक्स है तो दूसरी क्या होगी, एक्स प्लस, हम इसको क्या लेंगे, दो लेंगे। अब क्या है कि उनका योगफल जो है, यानी योग करेंगे x plus x plus two, दोनों को जोड़ा आपने, वो क्या होना चाहिए, ग्यारह से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, ग्यारह से अधिक नहीं, सॉरी ग्यारह से अधिक होना चाहिए, ठीक है, ना बोल दिया मैंने, सॉरी, ग्यारह से अधिक, तो ग्यारह से अधिक यानी कि ग्यारह से बड़ा, ये तो आएगा, ये नहीं तो ये तो नहीं बोला उसने कि कम से कम ग्यारह, तो नहीं तो, तो लेस देन का साइन भी आ जाता है, इक्वल का साइन भी आ जाता है, ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल का आता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, ग्रेटर का साइन आ रखा है क्योंकि ग्यारह से अधिक बोला है, इसमें स्ट्रिक्टली ग्यारह से बड़ा होना चाहिए, यानी ग्यारह से बड़ा कितना हो सकता है, बारह तेरह जो भी होगा, ठीक है। तो दोनों को हमने जोड़ा, एक्स एक्स प्लस होगा तो टू एक्स हो जाएगा, two x plus two greater होगा ग्यारह से, तो टू एक्स ग्रेटर होगा, टू को इधर ले जाइए आप, तो ये हो जाएगा ग्यारह माइनस दो यानी कि नौ। तो यहाँ पे आपने देखा कि टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन नाइन, तो एक्स इक्वल टू क्या होगा, नाइन बाई टू, यानी कि इसको सॉल्व करेंगे तो फोर पॉइंट फाइव, यानी कि एक्स की वैल्यू आई फोर पॉइंट फाइव। इसका मतलब एक्स कहाँ से कहाँ लाई कर रहा है, वह फोर पॉइंट फाइव से लेकर कहाँ तक, दस तक। समझ में बात आई, क्योंकि दस से कम, दस से कम क्रमागत संख्या बोला, दस से कम क्या होती है, नौ, मैंने जैसे बोला, तो यानी एक्स की वैल्यू साढ़े चार और दस के बीच होगी। तो क्या क्या हो सकती है भाई वो बताओ, यानी दस भी इंक्लूड नहीं है उसमें और साढ़े चार भी इंक्लूड नहीं है, तो इसका मतलब क्या हो सकता है वो पाँच सात नौ, क्योंकि विषम संख्याएं बोली है तो दस से छोटी विषम संख्या नौ हो सकती है, सात हो सकती है, पाँच हो सकती है, और इससे छोटी इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि साढ़े चार तो यहाँ पे आ चुका है रेंज में। तो युग में क्या बनेंगे, पाँच सात व सात नौ, या तो पाँच सात बनेगा या तो फिर सात नौ। और देखो इनको जोड़ोगे आप तो क्या होगा, सात पाँच बारह जो ग्यारह से अधिक है, या फिर सात नौ तो जो कि ग्यारह से अधिक है, यानी कि सोलह हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको ये दोनों क्वेश्चन क्लियर हुए होंगे, समझ में आए होंगे।